हेलो माई लब्ली स्टूडेंट्स वेलकम व्योर आर्लाइन क्लासे तोडें वी श्टेटी इंग्लेश तोडें वी लर्न हाव तो बैच लेटर विद सेम लेटर ओके आज हम सीखेंगे लेटर को मिंस अलफबेट को सेम अलफबेट से कैसे मैंस करते हैं लास्ट क्लास में हमने बढ़ा था कि लेटर को पिच्छों से कैसे मैंस करते हैं बढ़ा था ना और आज हम पड़ेंगे लेटर को सेम अलफबेट से कैसे मैंस करेंगे तो चलिए देखें यहाँ पर कुछ अलफबेट से लिखें हो गई हैं M-N-O-P लिखें हैं M-N-O-P और यहाँ पर ही देखें कुछ अलफबेट लिखें हैं M-O-P-M लिखें हैं अब देखें हमें देखना है 1st M यहाँ है और इस वाली लाइन में M ताम अपर है यह लास्ट में M हैंना तो हमें इस M से इस M को मैंस करना है like this okay next यह क्या है N-N में और इस वाली लाइन में M कहाँ पर है यह है N सबसे 1st में तो हमें इस M से इस M को मैंस करना है like this यह क्या है O 2nd O कहाँ पर है इस वाली लाइन में यह है O तो चलिए आंग इस O से इस को मैंस करते हैं Kids आपकों के मैंस करने में बहुत अच्छा लगता होगा मुझे पता है क्योंकि मैंने बच्चों को बढ़ाया है और मचास्कियों की बच्चों को मैंस करना बहुत पसंद है तो आप इसे बहुत प्रैप्टिस करना A से लिख करके Z करके सारे अलफाबेस आप इसी तरह से 4-4, 5-5 लिख करके और मैंस करिए रहा ओके यह मैंस लेटर कौन सा है P और इस पर लेटर में देखे P महाँ पर यह है तो इस तीनी बच्चा है मैंस करना के लिए तो इस लास्टी से इस तीकों मैंस करते हैं यह हो गिया मैंस ओके केट्स इसी तरह से आप और भी कुछ लिख सकते हैं जैसे कि A B C D है ना यह B A B C हम कोई से भी अल्पावेट्स किस तरह से लिख करके भी मैस करना सिखेंगे तो हमें A से A मैस करना रहे है D से B C से C और D से D हो गिया ना मैस यही है आपका होम वर्ड सेव एज क्लास वर्ड एड A to Z रिडेर राइट हमें A से लेकर के Z तक का A B C D लिख करके और लॉन करना है रीड करना है ओकी केट्स बाई आपकोंड़ी हमें लॉन करना